हेलो दोस्तों yitake channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों व्हाट्सअप चलाते हो ना, तो व्हाट्सअप में आपके साथ तो अक्सर होता होगा कि किसी बंदे ने आपको फ़ोटो या मैसेज करता होगा व्हाट्सअप पे और आपको देखने से पहले डिलीट कर देता होगा। मगर आप क्या करते हो, मैसेज को तो आप रिकवर कर लेते हो, बहुत सारा ऐप है जिससे आप मैसेज को रिकवर कर लेते हो, मगर फ़ोटो रिकवर नहीं हो पाता है, फ़ोटो जो डिलीट कर देता है व्हाट्सअप पे। तो आज मैं आपको यही बताऊंगा कि व्हाट्सएप पे यदि कोई मैसेज या फ़ोटो डिलीट कर देता है तो उसको आप कैसे रिकवर कर पाओगे। एक एप्लीकेशन है जिसमें आपको फ़ोटो भी रिकवर हो जाएगा और मैसेज भी रिकवर हो जाएगा। तो यदि आप उस ऐप के बारे में जानना चाहते हो कि व्हाट्सएप का आप डिलीट फ़ोटो मैसेज कैसे रिकवर कर पाओगे, तो वीडियो में पूरा बने रहिएगा और लास्ट तक देखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि मेरे चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किए तो Subscribe कर दीजिएगा और ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा। शेयर वाले बटन पे क्लिक करके आप अपने फ्रेंड और दोस्तों को इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। उसके बाद एक एप्लीकेशन का ज़रूरत पड़ेगा जो आपको Delete Photo Video को रिकवर कर पाएंगे, तो वीडियो के नीचे से एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। तो जैसे एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाता है उसके बाद एप्लीकेशन को आपको ओपन कर लेना है। तो ऐप को ओपन कर लेना है, आपको ध्यान से देखना है दोस्तों, जैसे जैसे मैं आपको कर, कर रहा हूँ एक्सेप्ट पे क्लिक करना है, आपको यहाँ पे व्हाट्सअप को टिक लगा देना है, उसके बाद बैक कर देना है, स्लाइड करते जाना है। दो परमिशन मांगेगा आपसे, इंपॉर्टेंट परमिशन है तो दोनों परमिशन को आपको दे देना है, ठीक है। अलाउ देने के बाद आपको क्या करना है, फिर से स्लाइड करते जाना है। उसके बाद आपका ऐप ओपन हो गया है, यहाँ पे आप देख सकते हो। उसके बाद आपको सिंपल ये ऐप बैक कर देना है, ठीक है। बैक करने के बाद अब आपको क्या करना है, मैं आपको दूसरा फ़ोन ले लेता हूँ और आपको लाइव प्रूफ करके बता देता हूँ कि कैसे फ़ोटो और मैसेज को रिकवर कर पाओगे। तो मैं यहाँ पे एप्लीकेशन को ओपन किया व्हाट्सअप को, तो यहाँ पे मैं कोई भी पहले मैसेज कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने मैसेज कर दिया, अब मैं एक फ़ोटो को भी भेज देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक फ़ोटो ले लेता हूँ, यहाँ पे मैंने एक फ़ोटो ले लिया, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो फ़ोटो यहाँ पे जा रहा है, तो फ़ोटो यहाँ पे जा चुका है, यहाँ पे देख सकते हो आ भी चुका है यहाँ पे, ठीक है। अब मैं इसको एवरीवन डिलीट कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पे डिलीट फॉर एवरीवन, यहाँ पे देख सकते हो डिलीट हो गया, आपको दिख रहा होगा। अब मैं यहाँ पे व्हाट्सअप में जाता हूँ, ठीक है। पहले मैं बता देता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो व्हाट्सअप से मैसेज और फ़ोटो दोनों डिलीट हो गया। अब उस ऐप को ओपन करना है जिसको आपने डाउनलोड किया है, उसको आपको ओपन करना है। तो यहाँ पे मैंने ऐप को ओपन किया तो यहाँ पे आपको वो फ़ोटो दिख जाएगा। मैंने ये फ़ोटो भेजा ना, आपको यहाँ पे वो फ़ोटो दिख जाएगा, ऐप को ओपन कर लीजिएगा तो, और वो जो मैसेज है आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो मैसेज भी आपको दिख गया यहाँ पे और आपको फ़ोटो भी यहाँ पे आपको दिख गया। तो इस तरह से आप डिलीट फ़ोटो मैसेज को आप यहाँ पे रिकवर कर पाओगे। देख सकते हो आपको यहाँ पे बहुत सारा ऐप है जिसमें आपको सिर्फ मैसेज को रिकवर कर पाओगे, मगर इस ऐप में आप फ़ोटो और यहाँ पे मैसेज दोनों को रिकवर कर पाओगे। यदि वीडियो भी होगा तो वीडियो को भी आप रिकवर कर पाओगे। तो उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें। चलिए फिर मिलेंगे किसी दूसरे वीडियो में। अपना ख्याल रखिए, बाय।